साथियों, अगर आप शेयर बाजार में निवेश करते हैं तो आज हम चर्चा करेंगे कि जो आपका निवेश शेयर बाजार की इक्विटी में है, इक्विटी में चूंकि जोखिम काफ़ी अधिक रहता है तो हम इस जोखिम को कैसे कम कर सकते हैं। साथियों, हम सब जानते हैं कि इक्विटी में जोखिम अधिक है। शेयर मार्केट की इक्विटी में आप उसी बचत का निवेश करें जिसकी आपको अगले कम से कम पाँच सालों तक ज़रूरत ना हो। लेकिन साथियों, अगर हम इस निवेश के जोखिम को कम करना चाहते हैं तो इस जोखिम को कम करने के लिए आप गोल्ड या सिल्वर ईटीएफ और रीट में अपने पोर्टफोलियो का लगभग 25 परसेंट निवेश कर सकते हैं। इससे साथियों आपका जोखिम भी कम होगा और आपका पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाइड भी होगा। साथियों, क्या आप रियल एस्टेट में निवेश करना चाहते हैं? रियल एस्टेट में कई लोग चाहकर भी निवेश नहीं कर पाते। इसकी वजह यह है कि इसमें निवेश के लिए एक बड़ी रकम लाखों रुपयों की ज़रूरत होती है। ऊपर से आप ज़मीन खरीदते हैं, उस पर एक बिल्डिंग खड़ी करते हैं और उस कमर्शियल प्रॉपर्टी को आप किराए में उठाते हैं। अगर रिहायशी प्रॉपर्टी है तो उसे भी अगर आप किराए में उठाते हैं तो साथियों ऐसी प्रॉपर्टी पर अवैध कब्जेदारी और किराएदारों से मुकदमेबाजी की समस्या, इसकी संभावना बनी रहती है और एक मोटी रकम इसमें फंस जाती है जो लाखों में होती है। आप प्लॉट, फ्लैट या कमर्शियल प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो इसके लिए एक काफ़ी बड़ी रकम की ज़रूरत भी पड़ती है। लेकिन साथियों, रियल एस्टेट में सोच समझकर किया गया निवेश आपको कई गुना रिटर्न दे सकता है, क्योंकि इसकी कीमत बढ़ती रहती है और ऊपर से इससे जो किराए या लीज पर जो लाभ होता है वो भी मिलता रहता है। लेकिन साथियों, हम आपको रियल एस्टेट में निवेश का आसान तरीका बता रहे हैं जिसमें आपको कम पैसे की ज़रूरत पड़ेगी आपकी जो पैसे के अनुसार रियल एस्टेट की वैल्यू है, वो महँगाई में उसकी कीमत भी बढ़ती रहेगी और उससे लीज या किराए पे जो भी प्राप्त होगा, आपका हिस्सा आपको मिलता रहेगा और आप उसके बनाने, किराया वसूलने आदि तमाम समस्याओं से भी मुक्त रहेंगे। साथियों, आप रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, जिसको रीट कहते हैं, इसके ज़रिए यह काम आसानी से कर सकते हैं। पहले ये जानते हैं कि क्या है ये रीट। साथियों, जिस तरह म्यूचुअल फंड की कोई स्कीम तमाम निवेशकों से पैसा जुटाती है और फिर वो शेयर मार्केट में शेयरों या बॉन्ड में निवेश करती है, उसी तरह से ये जो रीट है यह भी निवेशकों से पैसा जुटाता है, इकट्ठा करता है, रियल एस्टेट में निवेश करता है और इस निवेश के बाद उससे जो भी किराया या लीज आदि की जो आय प्राप्त होती है वो निवेशकों में उनके हिस्सेदारी के अनुसार बांटता है। साथियों, इसमें अगर आप निवेश करते हैं तो आपकी रकम भी छोटी हो सकती है, लेकिन जो आप निवेश करते हैं तो जैसे जैसे प्रॉपर्टी की कीमत बढ़ती है वैसे वैसे आपकी हिस्सेदारी भी बढ़ती रहती है। इससे भी आपको फायदा होता है। साधारणतया साथियों, ये जो रीट है ये कमर्शियल प्रॉपर्टी पे निवेश करते हैं। इसमें मॉल हो गया, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स हो गया, बिजनेस पार्क आदि कई प्रकार के ऐसे निर्माण हो सकते हैं। इस निवेश से उसे किराए के रूप में जो नियमित आय होती है वो अपने अंशधारियों को बांट देती है। साथ ही जो सेबी के जो दिशा निर्देश हैं उसके मुताबिक ये जो रीट है ये अपनी आय का जो इसको आमदनी होती है उसका नब्बे परसेंट, नाइन्टी परसेंट जो उसके निवेशक होते हैं उनके उनके अंश के हिस्से के अनुसार उनमें बांट देती है और जो बाकी दस परसेंट बचता है वो उस व्यवसाय में फिर से लगाती है। साथियों, ये डिविडेंड या ब्याज के रूप में यूनिट होल्डर्स को ये रकम प्राप्त होती है। इससे निवेशक जो हैं उनको रीट से अपने निवेश पर नियमित आय कमाने का मौका मिलता है। साथ ही प्रॉपर्टी की कीमत के बढ़ने का भी लाभ होता है।
चूँकि रीट में कई लाख रुपए निवेश करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जिससे आम निवेशक भी इसके ज़रिए रियल एस्टेट में निवेश में हिस्सेदारी करके अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। साथियों, आपको जानकर हैरानी होगी कि आप 300, 500, 1000 रुपए लगाकर भी इस रियल एस्टेट में हिस्सेदार हो सकते हैं, इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात कि जो बैंकों का जो एफडी का रेट है उससे ज़्यादा आप रिटर्न भी पाते हैं, साथ ही जो प्रॉपर्टी की कीमत बढ़ती है उसका लाभ भी आपको मिलता है। साथियों, अगर भारत की बात करें तो अभी जो लिस्टेड रीट है वो तीन है बाजार में। पहला नाम आता है Brookfield India real estate trust, दूसरा नाम है एम्बेसी ऑफिस पार्क रीट और तीसरा नाम है mind space business park REIT. साथियों, इनमें से किसी में भी जिसमें आप उचित समझें इसकी स्टडी करें और आपको उचित लगता है तो इनमें किसी एक में आप पैसे धीरे-धीरे करके निवेश कर सकते हैं। इसका मतलब हुआ कि आप चार सौ रुपये से कम अगर आपके पास पैसा है तो उससे भी आप रियल एस्टेट में निवेश करके हिस्सेदार हो सकते हैं। साथियों, अगर आप इक्विटी में निवेश करते हैं तो ऐसे निवेश से आप उसके जोखिम को कुछ हद तक कम कर सकते हैं। साथियों, इस पर विचार करें और अगर ठीक लगे तो निवेश के विषय में जरूर ध्यान दें। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।